हाँ नमस्कार दोस्तों। IUPAC, isomerism, GOC, hydrocarbon, halogen derivative, alcohol, phenol, ether, aldehyde, ketone, carbonyl compound, carboxylic acid derivative, N containing के बाद लास्ट Topic है ऑर्गेनिक का, Polymer, डेली लाइफ और Biomolecule. इसका बेटा हम तो सलाह देंगे कि आप इसको एनसीईआरटी इसमें फुल्ली फॉलो करना है, एक लाइन भी एनसीईआरटी से बाहर नहीं करनी है। एनटीए जो भी पेपर बना रहा है वो एनसीईआरटी से ही कनेक्टेड है। और इसको इसमें इस पेपर में एक खासियत और है इस Topic में कि इसमें बच्चे को थोड़ा मेहनत करनी होती है, स्ट्रक्चर वगैरह हैं वो बच्चे को याद होना चाहिए। इसमें याद है तो तुरंत क्वेश्चन हो जाएगा और नहीं तो इसमें दिक्कत आती है। तो 75 तो यहाँ फिर अपने कोशिश करेंगे कि आप तक एनसीईआरटी का भी मैटर पहुंचाया जाएगा। अभी तो इस चैप्टर के क्वेश्चन शुरू करते हैं। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है सिस वन फोर पॉलीआइसोप्रीन। क्या है? सिस वन फोर पॉलीआइसोप्रीन। तो ये किससे, इसका मोनोमर, इसमें भी वही बात करेंगे, अपने कोशिश करेंगे मोनोमर वगैरह बताते रहे, लेकिन तब भी आप इसमें प्रयास जारी रखना, एनसीईआरटी को लेके चलना है। इसका मोनोमर होगा आइसोप्रीन। आइसोप्रीन क्या होता है? C H two double bond C C H three C H double bond C H two, ठीक है। और इसको पॉलीमराइज करना है। पॉलीमराइज करेंगे तो ये क्या हो जाएगा? C H two C C H three double bond C H C H two और यहाँ क्या हो गया? एन। बोलो भाई सही है। तो इसका दो फॉर्म बनेगा, एक तो बनेगा सिस और एक बनेगा ट्रांस। सिस पॉलीआइसोप्रीन इसको तो कहते हैं नेचुरल रबर। अगर आपसे ये पूछा जाए कि नेचुरल रबर का मोनोमर क्या होगा तो भी आइसोप्रीन। और ट्रांस वाले को कहते हैं गट्टा पर्चा। क्या कहते हैं? गट्टा पर्चा, ठीक है ना। इसके दो फॉर्म बनेंगे। जो आइसोप्रीन का जो Polymer बनाओगे ना तो दो फॉर्म, एक सिस और एक ट्रांस। सिस वाला क्या है? नेचुरल रबर, और ट्रांस वाला क्या है? गट्टा पर्चा, ठीक है। तो हमसे तो इसमें पूछा है सिस पॉलीआइसोप्रीन है, सिस वाला फॉर्म कौन सा है? रबर, ठीक है, सही। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेचुरल रबर है, ठीक है ना, polyethene, PVC, acetic acid, protein. Protein क्या है? नेचुरल रबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेप्टाइड, पॉलीपेप्टाइड बॉन्ड, ठीक है ना, ठीक है ना, which is the monomer of polypeptide. तो पॉलीपेप्टाइड एमिनो एसिड लो, ठीक है ना, किससे बनेगा ये, तो कोई मान लो ऐसे आ जाता है आर एन एच टू और यहाँ किसी में आ गया कोई भी ऐसे सी ओ ओ एच, यहाँ से क्या निकल गया एच टू ओ, तो ये बन गया R N H C double bond O, ऐसे आगे है, तो पेप्टाइड बॉन्ड बन गया ना। तो ये किससे आएगा, एमिनो एसिड से आएगा, ठीक है। नेक्स्ट नायलॉन सिक्स सिक्स, नायलॉन सिक्स सिक्स पता है, हेक्सामेथिलीन एमीन और C S two six N H two N H two plus hexamethylene और adipic acid, Ohm's gap, O M S G A P, O M S G A, दो सी एच के बीच में जीरो एक दो तीन चार carbon, C S two four C O O H C O O H N, यहाँ से क्या निकल गया एच टू ओ, उधर से एच, यहाँ से ओ एच, तो पॉलीमराइज करोगे तो क्या बनेगा एन एच, ठीक है ना, C S two six N H C double bond O C S two four C double bond O, ठीक है ना। तो ये सिक्स, ये सिक्स, ये क्या बन गया नायलॉन सिक्स सिक्स। और natural polymer condensation, condensation addition में ध्यान रखो, एडिशन में जनरली कोई स्मॉल मॉलिक्यूल नहीं निकलता, कंडेंसेशन में बाई फंक्शनल ग्रुप होगा और उसमें से कोई स्मॉल मॉलिक्यूल, जैसे यहाँ से क्या निकल रहा है H two O, small molecule निकलता है, माइग्रेट करता है, तो वो कौन सा होगा कंडेंसेशन Polymer, संघनन। तो आंसर कौन सा हो गया सेकेंड। नायलॉन सिक्स सिक्स बहुत फेमस कंपाउंड है, नायलॉन सिक्स सिक्स का आपको मोनोमर पूछ सकता है, इसमें कौन सा लिंकेज बन रहा है, एमाइड लिंकेज बन रहा है, ये भी ध्यान रखना है। और ये कौन सा Polymer है, कंडेंसेशन Polymer है, ठीक है। Next fifth number question, addition polymer, generally hydrocarbon वाली बात होगी, PVC vinyl chloride, vinyl chloride का फॉर्मूला पता है C S two double bond C H C L, इसको कहते हैं विनाइल, डबल बॉन्ड है। अब इसका जब मोनोमर बनाया C S two C H और यहाँ सी एल, यहाँ क्या हो गया एन, इसमें कोई छोटा मॉलिक्यूल निकला नहीं निकला, तो यही क्या हो जाएगा एडिशन Polymer. नायलॉन की बात करी, टेरिलीन Polymer, टेरिलीन वगैरह में सब में कुछ ना कुछ स्मॉल मॉलिक्यूल निकलेगा। नेक्स्ट Next question, olefin the catalyst use in the polymerization of high density polythene, low density polythene याद करो तो N C H two double bond C H two, Ziegler Natta catalyst T I C L four plus A L C two H five का A L C two H five का होल थ्राइस पॉलीमराइज होता था। ये सब एनसीईआरटी की बात लिखी गई है इसमें, और सर लाइन बाय लाइन छोटा करके दिखाया गया। तो ये कौन सा होगा? जिगलर नाटा कैटलिस्ट, याद आ रहा है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? ठीक है, कौन सा निम्नलिखित monomer polymer give neoprene on polymerization. Neoprene का मोनोमर क्या होगा? क्लोरोप्रीन, ठीक है ना। तो क्लोरोप्रीन कौन सा है? यही है। इसको पॉलीमराइज करोगे, हाँ, इसका नाम क्या है? क्लोरोप्रीन। ये तो टेफ्लॉन वाला हो गया। इसका करोगे तो C H two C C L double bond C H C H two N. ध्यान रखना, ऐसे पूछ ले नियोप्रीन का मोनोमर, तो इसका नाम क्या है? क्लोरोप्रीन, ठीक है। नेक्स्ट, टेरिलीन, टेरिलीन, टेरिलीन का मोनोमर क्या होगा? इथिलीन ग्लाइकॉल और टेरेथैलिक एसिड, ठीक है ना। Ethylene glycol C H two C H two O H, ठीक है ना। और इसमें टेरेथैलिक एसिड में सी ओ ओ एच, यहां से क्या निकल जाएगा? एच टू ओ, ठीक है ना। यहां से क्या निकल जाएगा? एच टू ओ, और ये इसमें क्या बन जाएगा? Ester linkage, O C double bond O. तो इसमें तो सिंपल हमें क्या पूछा गया है? टेरिलीन का मोनोमर क्या है? तो इथिलीन ग्लाइकोल और टेरिथैलिक एसिड, ये तो हो गया आंसर, सुन लो। अब पूछा जाए टेरिलीन में कौन सा लिंकेज प्रेजेंट है, टेरिलीन में कौन सा लिंकेज प्रेजेंट है, कौन सा लिंकेज प्रेजेंट बताओगे? एस्टर लिंकेज। इसमें कौन सा लिंकेज है? Ester linkage. दूसरी बात, दूसरी बात पूछा जाए आपसे कि इस वाले में ये एडिशन Polymer है कि कंडेंसेशन, तो इसमें देखो क्या निकला है? एच टू ओ, तो ये कौन सा Polymer होगा? कंडेंसेशन। जो जो चीज बात कर रहे हैं उतना तो कंपलसरी ध्यान रखें, सब एनसीईआरटी की बात बोल रहे हैं, उतनी उतना आपको ध्यान रखना है, फिर आगे आपको देख नेक्स्ट, ठीक है ना। टेरिलीन का मोनोमर इथिलीन ग्लाइकोल और टेरेथैलिक एसिड, कौन सा लिंकेज प्रेजेंट होता है? एस्टर लिंकेज प्रेजेंट होता है। एडिशन Polymer है कि कंडेंसेशन? कंडेंसेशन, ठीक है ना। नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है? PVC is prepared by PVC, PVC polyvinyl chloride, हाँ किससे बनेगा? विनाइल क्लोराइड से। तो C H two double bond C H C L, इसी को कहते हैं विनाइल क्लोराइड। इसी का पॉलीमराइजेशन करोगे तो ये हो जाएगा C H two C H C L और यहाँ क्या हो गया एन। ठीक है, बोलो भाई कोई लफड़ा, सही है ना? और इसका नाम क्या होगा? One chloro one two one chloro ethene. तो आंसर क्या हो जाएगा? फोर्थ। बोलो कोई दिक्कत नहीं, Polymer डेली लाइफ इसमें सब में याद है तो काम सेट हो जाएगा, नहीं तो परेशान हो गए। Next, condensation product of caprolactam, क्या है? कैप्रोलैक्टम। कैप्रोलैक्टम क्या होता है? सी ओ एन एच। इसमें बहुत शानदार क्वेश्चन बने हैं, एक दो तीन चार पाँच, सी ओ एन एच एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है ना। पहले तो इसकी करी गई हाइड्रोलिसिस, हाइड्रोलिसिस करोगे तो यहाँ क्या हो जाएगा ओ एच, यहाँ क्या हो जाएगा एच, सही है। तो ये बन गया सी ओ ओ एच एन, एक दो तीन चार पाँच, सी एच टू फाइव, और यहाँ क्या हो गया एन एच टू। पॉलीमराइज करोगे तो यहाँ से एच और यहाँ से ओ एच, तो ये हो जाएगा C double bond O C H two five और यहाँ क्या हो गया एन एच। कितने कार्बन है? छः, इसीलिए इसको क्या कहते हैं नायलॉन सिक्स। तो कैप्रोलैक्टम से क्या बनेगा? नायलॉन सिक्स। अब JEE मेन में क्वेश्चन क्या आया, किस Polymer में हाइड्रोलिसिस इन्वॉल्व है? तो इस Polymer में मोनोमर, इसका कैप्रोलैक्टम का पहले क्या कर रहे हैं? हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं, हाइड्रोलिसिस करके उसका क्या कर रहे हैं? पॉलीमराइजेशन। तो ये भी अपने आप में क्वेश्चन है कि नायलॉन सिक्स का मोनोमर क्या होगा? कैप्रोलैक्टम। इसका उल्टा पूछ लिया इसमें कौन सा क्या है, कंडेंसेशन है ये, ये तो बात पता है। और इसमें हाइड्रोलिसिस इस Polymer में क्या इन्वॉल्व है? हाइड्रोलिसिस। पहले हाइड्रोलिसिस हो रही है फिर आगे ये काम हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट, Question number 11, C F two C F two is the monomer of, ठीक है ना। अब देखो इसमें भी सी एफ टू है, पॉलीमराइज किया, इसमें भी जो दो चार बातें, हम तो पूरी एनसीईआरटी यहाँ डिटेल बोल रहे हैं, उसी को बस ध्यान से सुन लो। C F two, C F two और यहाँ एन, इसमें क्या क्या क्वेश्चन पूछा गया है। पहली बात ऐसे पूछा जाए कि टेफ्लॉन का मोनोमर क्या है, टेट्राफ्लोरोइथाइलिन, एक बात, एक बात हो गई। यूज इसके नॉन स्टिक बर्तन, देखा ना नॉन स्टिक वाला, उसमें इसमें कोटिंग की जाती है, सेकंड बात। तीसरी, इसमें ऐसा भी क्वेश्चन पूछा गया है कौन सा फ्लोरिनेटेड मोनोमर है या Polymer है, तो फ्लोरिन इसमें सभी क्या है, फ्लोरीन है, है ना, तो ये भी इसका एक क्वेश्चन हो गया। ठीक, बोलो सही है। तो नेक्स्ट चलते हैं इसमें, Orlon, Orlon C H two double bond C H C N N, ठीक है, इसको पॉलीमराइज किया, पॉलीमराइज करोगे तो ये हो गया C H two C H C N, ये है पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल पी ए एन, ये क्या है, एक्राइलोनाइट्राइल। अब ये तो हर बच्चे को पता है। अब एनसीईआरटी में इसने मुद्दा किया है कि इस पर पूछा है, उसने ये पूछा कि ऑर्लॉन लिखा हुआ है, एक्राइलोनाइट्राइल, सॉरी पी ए एन, ये तो पहले एक्रिलो, एक्रिलेन सॉरी, तो इसको पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल पूछ ले, अच्छी बात है, तो उसका मोनोमर क्या हो गया, एक्राइलोनाइट्राइल, ठीक है ना, इसका मोनोमर क्या हो गया, एक्रिलोनाइट्राइल। और दूसरी बात आपसे क्या पूछ सकता है, एक्रीलेन का मोनोमर क्या होगा। अब ये एनसीईआरटी क्वेश्चन है, ये टफ हो जाएगा। एक्रीलेन पूछ लिया है तो उसका भी क्या हो गया, एक्रिलोनाइट्राइल मोनोमर। और तीसरा जो हमने खास करके इसमें डाल दिया, ऑर्लॉन भी इसे ही करते हैं, पीएन कहा जाए या ऑर्लॉन कहा जाए, ठीक है ना, या एक्रीलेन कहा जाए, एक्रीलेन कहा जाए। एनसीईआरटी में देख लेना इसको, एक लाइन में सब लिखो दे रखा है, ठीक है। पीएन, ऑर्लॉन और ये एक्रीलेन, ठीक है, सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा, क्वेश्चन नंबर 13।
थर्टीन, थर्टीन में क्या कह रहा है? Neoprene is a polymer of, neoprene, neoprene किसका है? क्लोरोप्रीन का। देखो C H two double bond C C L, अभी आया था क्वेश्चन ना, C H double bond C H two, polymerize करोगे तो क्या आ गया? पॉलीमराइज किया तो C H two C C L double bond C H C H two और यहाँ क्या हो गया? एन। बोलो सही है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नियोप्रीन क्या है? क्लोरोप्रीन। थर्टीन का आंसर क्या हो गया? Third. Next, heating of rubber with sulphur. देखो इधर, ये नेचुरल रबर है, ठीक है, इसमें सल्फर के साथ, सल्फर के साथ हीट करते हैं, ये सल्फर है, इसके साथ हीट करते हैं तो इसमें एक क्रॉस लिंकिंग बन जाता है, क्रॉस लिंकिंग बन जाता है। ये नेचुरल रबर जैसे सल्फर आप मिलाओगे तो इसमें हार्डनेस बढ़ती जाएगी, ठीक है। फाइव परसेंट सल्फर का यूज करते हैं तो रबर टायर बनता है। जैसे जैसे सल्फर का परसेंटेज और बढ़ाते हैं तो बैटरी के ऊपर जो केस लगी होती है ना रबड़ की, वो बनती है। मतलब कुल मिला के परसेंटेज ऑफ सल्फर, हाँ याद रखना है एनसीईआरटी की फाइव परसेंट सल्फर ये किसके लिए यूज होता है? रबर टायर के लिए। और जैसे परसेंटेज ऑफ सल्फर जैसे जैसे बढ़ेगा हार्डनेस क्या होती है? बढ़ती जाएगी, हार्डनेस बढ़ती जाएगी, ठीक है ना, मतलब उसमें कठोरता आती जाएगी। बटर बैटरी के केस में जो ऊपर का नहीं होता, बैटरी होती है उसे रबड़ की लगी होती है, वो परसेंटेज सल्फर और बढ़ाने से बढ़ता है। ऐसी कई चीजें बनती हैं, तो आप ध्यान रखना इसको। नेक्स्ट पीवीसी, पीवीसी कैसे बनेगा? पीवीसी का मोनोमर क्या है? विनाइल क्लोराइड। इसको पॉलीमराइज किया C H two C H C L, simple सा क्वेश्चन है, क्या हो जाएगा? फिफ्टीन का आंसर टू, ठीक है। नेक्स्ट, ठीक है ना, कह रहा है कौन सा एक पॉलीएमाइड, क्या कह रहा है? पॉलीएमाइड, पॉलीएमाइड जिसमें कौन सा बॉन्ड हो? एनएच हो, नायलॉन सिक्स, अभी बताया था ना, नायलॉन में हेक्सामेथिलीन और टेट्राएमीन, हेक्सामेथिलीन सॉरी C H two four six, ये ना ये था ना, इसकी रिएक्शन किसके साथ, एडिपिक एसिड के साथ, एडिपिक एसिड। तो यहाँ से OH और ये क्या बन जाए, NHCO bond. और ये बना चुके हैं इसको, इसलिए लिख नहीं रहे। तो इसमें कौन सा बॉन्ड आ जाएगा, एमाइड। तो कौन सा आंसर होगा, सेकेंड। ठीक है, थर्टीन सेवनटीन, ठीक है ना। वही बात, किस, which of the following is fully fluorinated, fully fluorinated कौन सा था, Teflon, C F two double bond C F two, देख रहे हो ना, फ्लोरीन फ्लोरीन, तो आंसर क्या हो जाएगा, सेकेंड। सिंपल सी बात। देखो क्वेश्चन जो आपने कहा उसी वही क्वेश्चन है, सब एग्जामों में आए क्वेश्चन लिए गए हैं। कोई आरपीएमटी में, कोई कर्नाटक केरला PMT, कोई कर्नाटका PMT, कोई यूपी PMT, सब ऐसे दिल्ली PMT, एस के जो क्वेश्चन थे वही लिए गए। ठीक, ट्रांसफॉर्म ऑफ पॉलीआइसोप्रीन, अभी बताया ना, isoprene C S two double bond C C S three C H double bond C S two N. अब इसके बनाओगे तो ये बनेगा C S two C C S three double bond C H C S two. हम्म, दो फॉर्म, एक सिस और एक ट्रांस। सिस वाले को तो क्या कहेंगे, नेचुरल रबर, नेचुरल रबर, और ट्रांस वाले क्या कहेंगे, गट्टा पर्चा। बोलो सही है। नेक्स्ट, एथिलीन वाला, ये भी पहले आगे क्वेश्चन आ चुका है, एन से हाई डेंसिटी पॉलीथीन, ठीक है ना, T I C L four plus A L C two H five A L. पहले तो अपने आप में क्वेश्चन है कि जिगलर नाटा कैटलिस्ट क्या होगा, ये भी ध्यान रखना, C two H five whole thrice, T I C L four plus A L C two H five का होल थ्राइस, ये बन जाएगा C H two C H two N. High density polythene, इसका JEE मेन में एक बार और यूज किया है, इसका यूज पूछा है। तो हार्ड जो प्लास्टिक होते हैं, जैसे बाल्टी ले लो, ठीक है ना, मग्गा, बाल्टी, ये सब जो बनते हैं वो किससे बनते हैं, हाई डेंसिटी पॉलीथीन से। तो इसमें कौन सा होगा, जिगलर नाटा कैटलिस्ट। और लो डेंसिटी पॉलीथीन होगी, उसमें देखना P T O two peroxide वगैरह दे रखा होगा, फ्री रेडिकल उसमें होती जाती है मैकेनिज्म। कौन सा होगा क्वेश्चन, नाइनटीन ट्वेंटी, शानदार। अब ये क्वेश्चन बहुत टफ नहीं है, लेकिन अब किसी को यही नहीं पता कि नायलॉन सिक्स को परलॉन कहते हैं तो मामला गड़बड़ हो जाएगा। तो नायलॉन सिक्स को ही, nylon six is also known as Perlon. और परलॉन का मोनोमर क्या होगा? कैप्रोलैक्टम। और कैप्रोलैक्टम इस Polymer में क्या होता है? हाइड्रोलिसिस इन्वॉल्व होती है, ठीक है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा? सेकंड, ठीक है। नेक्स्ट, और जिगलर नेटा कैटलिस्ट, ये स्टीरियो स्पेसिफिक रिएक्शन होती है, Ziegler Natta catalyst are stereo specific, ठीक है। नेक्स्ट बात आ जाते हैं, which of the following is not polyamide. क्या कह रहा है? Which of the following is not polyamide, ठीक है ना। प्रोटीन है तो इसमें सी ओ एन एस बॉन्ड होगा, नायलॉन सिक्स अभी बताया था, सी ओ एन एस बॉन्ड आएगा। नायलॉन सिक्स में भी सी ओ एन एस, इसके मोनोमर में कैप्रोलैक्टम है ना, सी ओ एन एस हाइड्रोलिसिस किए थे तब पॉलीमराइज करते हैं। ग्लिप्टल, इसमें क्या होता है? एस्टर। तो इसमें Best आंसर कौन होगा? थर्ड, और कोई नहीं कहीं किसी तरीके से है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट, ये भी याद करना, यूज है तो यूज आपको याद करना है। बुलेट प्रूफ ग्लास कौन सा है? पॉलीमेथिल मेथा एक्राइलेट, पी एम एम ए। याद रखना, ये आपको इंफॉर्मेशन दी गई है कि bullet proof glass is used polymethyl methacrylate, ठीक है ना। बोलो next, gun cotton is, NCERT की लाइन के तीसरा चौथा लाइन, सेलुलोज नाइट्रेट, यहाँ ठीक है, नाइट्रो सेलुलोज दे रखा आंसर ऑप्शन। गन कॉटन याद है ना, एनसीईआरटी के ये भी फैक्ट है, याद रखना इसको। सेलुलोज नाइट्रेट को ही क्या कहते हैं? गन कॉटन, ठीक है ना। अगला, amide group is present in, simple किसमें होगा? प्रोटीन, ठीक है ना। एमाइड ग्रुप किसमें होगा? प्रोटीन में। Next, Benedict solution, C U plus two plus O H minus. जो काम आप फेलिंग सोल्यूशन के लिए करते हो सेम वही बेनेडिक्ट सोल्यूशन, जो जो काम फेलिंग सोल्यूशन करता है आप इतना ध्यान रखो, वही वही काम क्या होता है बेनेडिक्ट सोल्यूशन भी करता है। क्या क्या? एल्डिहाइड के साथ टेस्ट देता है ये, मैं एरोमेटिक एल्डिहाइड के साथ नहीं देता है, ग्लूकोज फ्रक्टोज वही सभी काम वो कर लेता है, ठीक है ना। नेक्स्ट, हाइड्रोलिसिस ऑफ सुक्रोज, देखो सुक्रोज हाइड्रोलिसिस करता है ग्लूकोज और फ्रक्टोज, बताते रहे इसमें थोड़ा सा हिंट, हाँ ये तो होता है डेक्स्ट्रो, और यहां डेक्स्ट्रो और ये लीवो, जब दोनों का अपना ऐड करते हैं तो इसका वैल्यू क्या होती है, अधिक होती है, तो ये क्या होता है, लीवो। फाइनली डेक्स्ट्रो हाइड्रोसिल करें, डेक्स्ट्रो और ये लीवो, प्लस और ये माइनस कंबाइन करते हैं तो इसको जब ऐड करते हैं तो इसकी वैल्यू अधिक आती है, मतलब क्या हो जाता है, लीवो, इसीलिए इसको कहते हैं इन्वर्जन। ठीक है, डाटा आप ध्यान ले लेना एनसीईआरटी में, इसमें प्लस दे रखा होगा, इसमें कुछ प्लस है, यहाँ माइनस नाइन्टी के अराउंड कुछ है, नाइन्टी फाइव वगैरह, जब दोनों को ऐड करेंगे तो आ जाएगा लीवो रोटेटरी। ठीक है, नेक्स्ट सुक्रोज, देखो डाइसेक्राइड में एनसीईआरटी में तीन है, सुक्रोज, माल्टोज, लैक्टोज, ये क्या हो गया, डाइसेक्राइड। हम्म, कोई कंफ्यूजन एनसीईआरटी केमिस्ट्री के हिसाब से ये डाइसेक्राइड ही है। ठीक है, तीनों है। हाँ, gun cotton obtain concerning nitric, हाँ सेलुलोज नाइट्रेट को कहते हैं। सुनो जरा क्वेश्चन को इधर उधर घुमाना है। गन कॉटन क्या होता है, सेलुलोज नाइट्रेट। अब नाइट्रेट वाली बात आ गई, किसके साथ रिएक्शन, अम्ल की अपक्रिया किससे प्राप्त होगा, तो सेलुलोज। आंसर कौन सा होगा, 29 का थर्ड। ठीक है, बोलो गन कॉटन सेलुलोज नाइट्रेट होता है, यही तो होता है। तो उसी का आपने अब पूछ रहा है किसके साथ रिएक्शन होगी, तो एच एन ओ थ्री वगैरह दे रखा है इधर, तो किसके साथ रिएक्शन करेगा, सेलुलोज के साथ। बोलो, ठीक है ना। नेक्स्ट ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज, सुनो इधर, ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों थ्री मोल फेनिल हाइड्राजीन के साथ रिएक्शन करके क्या करते हैं, ओसाजोन बनाते हैं। क्या करते हैं, ओसाजोन बनाते हैं। ठीक है ना। ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज, ये क्वेश्चन पूछा गया है कि ग्लूकोज कितने मोल फेनिल हाइड्राजीन के साथ रिएक्शन करके ओसाजोन बनाएगा, तो कितने मोल के साथ, थ्री मोल। बोलो तो कौन सा होगा आंसर, थर्टी का फर्स्ट, थर्टी वन। ये भी याद रखना है, एमाइलोज, एमाइलोपेक्टिन कौन वाटर सॉल्युबल होता है कौन नहीं होता है। तो एमाइलोपेक्टिन क्या होता है, वाटर इनसॉल्युबल, हम्म, जिसमें स्टार्च अधिक होगा वो क्या होगा, इनसॉल्युबल होगा। ठीक है ना। Next, which is reducing sugar, बताओ कौन सा रिड्यूसिंग शुगर होगा, ग्लूकोज है, है बिल्कुल है, टॉलेंस फेलिंग के साथ टेस्ट देता है, फ्रक्टोज देता ही है टॉलेंस फेलिंग के साथ टेस्ट, रिड्यूसिंग गैलेक्टोज भी है, तो आंसर क्या हो गया, फोर्थ। ठीक है ना। और वैसे जिसका तुम्हें खूब बड़ा सा स्ट्रक्चर दिया तो इस टाइप से देख लेना, इस टाइप का कहीं मैटर आ जाएगा, तो वो क्या हो जाएगा, रिड्यूसिंग शुगर। अगर जो बहुत सारे बड़े बड़े एग्जाम्पल दे रखे हों और तुझसे पूछा जाए कि, आपसे पूछा जाए कि कौन रिड्यूसिंग शुगर होगा, तो इस टाइप के किसी स्ट्रक्चर में कोई मैटर आ गया तो वो क्या हो जाएगा, रिड्यूसिंग शुगर। और glucose fructose Tollens test, Fehling test, ये सब देता है। और कोई कहे एक कंपाउंड है, एक कार, कुछ कार्बोहाइड्रेट को कोई नाम ले, फेनिलहाइड्राजिन के साथ रिएक्शन देता है, तो ठीक है, वो क्या हो जाएगा, रिड्यूसिंग, ठीक है ना। तो इस टाइप का कोई स्ट्रक्चर आ जाए तो वो, और ये तो अपने जानते हैं ग्लूकोज फ्रक्टोज टॉलेंट टेस्ट देता है, ठीक है। ग्लूकोज कंटेन, ऐसे ग्लूकोज का स्ट्रक्चर लिया C H O H C H O H C H O H C H O H C H two O H, इसमें कह रहा है वन सी एच ओ ग्रुप, पहला ऑप्शन सही है। कह रहा है फाइव ओ एच, एक दो तीन चार, ये भी सही है। One primary alcohol one degree, तो आंसर क्या हो गया, सभी हो गया, ठीक है ना। Next, glucose react with acetic anhydride, C H O C H O H whole four C H two O H C H three C O का होल ट्वाइस ओ, तो C H O C H O C O C H three, भाई ये है ना, इसे O C O C H three और O C O C H three, इसके साथ क्या जुड़ गया यहाँ एच, ये एसिड वाला मामला हो गया, तो ओ सी ओ का whole four C H two O C O C H three, शानदार चीज बनी, glucose penta acetate, glucose penta acetate. इसमें और भी खास चीज है, बहुत शानदार चीज एक है। कहा जाए कंपाउंड है एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन कर रही है, फलाना धमाका ये हो रहा है, कितने मोल OH ग्रुप हैं, तो क्या करना है, नंबर ऑफ OH ग्रुप निकालने के लिए नंबर ऑफ OH, प्रोडक्ट का मॉलिक्यूलर वेट, मॉलिक्यूलर वेट, रुक जाओ पहले इसको ये लिख दिया पहले तो बता दे रहे हैं, नंबर ऑफ OH ग्रुप पूछे, ये सब ना दे, कहा एक कंपाउंड है वो एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन करके फलाना चीज बनाती है, नंबर ऑफ OH ग्रुप कितने होंगे, तो number of OH equal to molecular weight of product minus molecular weight of reactant upon 42।
बोलो, ठीक है। नेक्स्ट मैटर इसमें है ग्लूकोज का जो पेंटाएसिटेट अपन बनाया है वो NaHSO3 के साथ रिएक्शन नहीं करता है। सब एनसीईआरटी की लाइन बोल रहे हैं, सब लाइन किसकी बोल रहे हैं? एल्डिहाइड ग्रुप होने के बावजूद भी ये NHSO3 के साथ रिएक्शन नहीं करेगा। इतनी बातें जान जाओ तो बहुत है, ठीक है ना। तो इसमें क्या हो जाएगा? पेंटा एसीटेट। बोलो, ठीक। अगला 35, अभी किया सु, सुक्रोज का इन्वर्जन किया तो इन्वर्ट शुगर क्या होगा? लीवो रोटेटरी, ठीक है ना। Next, in fructose the possible optical isomerism, C H two O H C double bond O C H O H C H O H C H O H और C H two O H. कितने कार्बन है कायरल? एक दो तीन, एन इक्वल टू क्या हो गया? थ्री, टू की पावर थ्री क्या हो गया? एट। बोलो, सही है। नेक्स्ट थर्टी सेवन, ठीक है ना। Which of the following test not use testing? हाँ, Millon test, biuret test, ninhydrin test, ठीक है ना। ये सब किसके लिए होते हैं? प्रोटीन के लिए। ए, तो नहीं होगा। मोलिस्ट, ये ग्लूकोज वाली है, मोलिस्ट टेस्ट कौन सी है? ग्लूकोज वाली है, ठीक है ना। नेक्स्ट थर्टी एट, ठीक है, क्या पूछा है? प्रोटीन के हेलिकल किसके द्वारा स्थापित होता है? हाइड्रोजन बॉन्ड। आंसर क्या होगा? हाइड्रोजन बॉन्ड, ठीक है ना। C O S, C O S double helical structure याद करो, याद है ना, तो उसमें क्या हो जाएगी? Hydrogen bond. नेक्स्ट, प्रकाशीय अक्रिय, हाँ एमिनो एसिड, ये भी JEE मेन में आया क्वेश्चन है। एमिनो एसिड में ग्लाइसिन को छोड़कर सभी क्या होते हैं? ऑप्टिकली एक्टिव। क्यों? ग्लाइसिन ये है C H two N H two C O O H, इसमें किरल है, नॉट किरल, तो ये क्या हो जाएगा? ऑप्टिकली इनएक्टिव। और यही क्या है? ग्लाइसिन है। थर्टी नाइन का क्या हो गया आंसर? सेकंड। नेक्स्ट हाँ, एस्कॉर्बिक एसिड ये विटामिन है, और कौन सा विटामिन है? विटामिन सी का केमिकल नेम है। Chemical name of vitamin C पूछ ले तो एस्कॉर्बिक एसिड। <clears throat> 40 का आंसर क्या हो गया? फर्स्ट, ठीक है ना। 41 वही अगला question, chemical name of vitamin C क्या हो गया? Ascorbic acid. Vitamin से अपने विटामिन के लिए क्या पढ़ना है आपको? एनसीईआरटी सीधे उठाना है, विटामिन दे रखी है, सबके केमिकल नेम और उससे होने वाले डिजीज, यही पढ़ना आपको, ठीक है ना। सोर्स सोर्स कोई बहुत बड़ा मुद्दा नहीं। 42 विटामिन बी वन कौन से रोग, देखो अब ये याद इसमें क्या बताओगे, विटामिन बी वन से कौन रोग होगा, कौन सी डिजीज होगी, बोलो? वेरी वेरी, ये तो होगा, सही है। 43 डबल हेलिकल स्ट्रक्चर किसने दिया था? Watson and Crick. अब इसमें क्या करना है, इसमें इसमें बच्चे की मेहनत इसमें इन्वॉल्व है। याद है वाटसन साइंटिस्ट का नाम, साइंटिस्ट के नाम में तो कोई इंटीग्रेशन कर नहीं सकते, जीरो से पाई कर दो, ये कर दो, याद है तो आप तुरंत आंसर होगा, नहीं तो परेशान हो गए, ठीक है। 43 हो गया। 44 विटामिन बी वन, देख रहे हो, केमिकल नेम, केमिकल नेम क्या हो गया? थाइमीन। अब ये याद ही पे है, केमिकल नेम इसका विटामिन थाइमीन। अगला, ठीक, विटामिन सी से होने वाले रोग कौन सा होगा? स्कर्वी। तो सुनो, विटामिन सी क्वेश्चन में आ गया, vitamin C chemical name ascorbic acid, ठीक है ना। विटामिन सी से कौन सा रोग होगा? स्कर्वी। एस्कॉर्बिक एसिड क्या है? विटामिन है। ये बात तो तीनों पूछी, तो इसलिए मकसद है कि आप देखो कैसे आ रहे हैं क्वेश्चन। किस विटामिन का रिकेट, विटामिन डी। 46 रिकेट किससे होता है? विटामिन डी से। नेक्स्ट, फिर वही विटामिन बी सिक्स पायरिडॉक्सिन, देख रहे हो विटामिन का क्या यूज करना है, क्या लेना है? Chemical name. तो विटामिन बी सिक्स का क्या हो जाएगा? पायरिडॉक्सिन, ये आ गया। Number of chiral carbon in vitamin B beta D glucose. अब यहां रुक जाओ, इधर हम याद ही कराने की कोशिश कर रहे हैं। ग्लूकोज बेटा कायरल कार्बन कितने थे? ग्लूकोज में कायरल कार्बन कितने थे? चार। साइक्लिक स्ट्रक्चर बनाओ कितने हो जाएंगे? पांच, ठीक। फ्रक्टोज में कायरल कार्बन कितने हैं? फ्रक्टोज नॉर्मल में जितने हैं नॉर्मल, उसके साइक्लिक स्ट्रक्चर में कितने हो जाएंगे? चार। फ्रक्टोज में तीन है, साइक्लिक स्ट्रक्चर में क्या हो जाएंगे? चार। इसी तरह ग्लूकोज में कायरल कार्बन होते हैं चार, साइक्लिक स्ट्रक्चर में क्या हो जाएंगे? पांच। फ्रक्टोज में अगर इसी को फ्रक्टोज वाला पूछ ले, सिंपल पूछे तो फ्रक्टोज के सिंपल में कितने होंगे कायरल कार्बन? फ्रक्टोज के सिंपल में तीन, साइक्लिक स्ट्रक्चर में कितने हो जाएंगे? चार, ठीक है, 49। ट्रैंकुलाइजर, ट्रैंकुलाइजर दिमाग असंतुलन जो होता है ना, वही जो दवा दी जाती है वो ट्रैंकुलाइजर होती है। बार्बिट्यूरिक एसिड और उसके डेरिवेटिव है, इक्विनल, वेरोनल, ल्यूमिनल, सेकोनल, एमिटल, ये सब क्या होंगे? ट्रैंकुलाइजर। और पूरे एनसीईआरटी में हमारे ख्याल से 13 से 14 इतने ट्रैंकुलाइजर हैं और ये सारे आपको याद करने हैं। क्वेश्चन क्या है? Which is tranquilizer, which is anti acid, which is, अब इसमें ये है और इसका एक बड़े बड़े स्ट्रक्चर का भी इस पे काम करेंगे अपने। तो इसमें कौन सा है? इक्विनल, एंटी डिप्रेसेंट वाली मैटर है, समझ गए ना। ट्रैंकुलाइजर कौन सी है? दिमाग से असंतुलन। 49 हो गया। 50, अब ये देखो दो तीन बार क्लोरोफेनिकॉल आ गया, ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक। क्लोरोफेनिकॉल क्या होता है? Broad spectrum antibiotic. जैसे एंटीबायोटिक एनसीईआरटी खोलोगे, लास्ट पैराग्राफ जो उसका है उसी के ऊपर क्लोरोफेनिकॉल से शुरू है, तीन चार बार क्वेश्चन आए हुए, ठीक है ना। उसके नीचे जाओगे तो एक लाइन में तीन और ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक दे रखा हो। तो इसको पढ़ना है बेटा, अपना मकसद ये है। अब देखो एंटीसेप्टिक के लिए JEE मेन का ही क्वेश्चन उठा के दिया गया, disinfectant harm the living tissues. Antiseptic और डिसइंफेक्टेंट में क्या अंतर आता है? एंटीसेप्टिक और डिसइंफेक्टेंट में क्या अंतर आता है? एंटीसेप्टिक क्या होता है? बोरोप्लस हो गया, फेन लवली हो गया, फ्यूरासिन, सोफ्रामाइसिन, ये सब एंटीसेप्टिक है। इसको लिविंग टिश्यूज को ये नुकसान नहीं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म का नुकसान करता है, लिविंग टिश्यूज को ये नुकसान नहीं पहुंचता। नहीं तो अब कीटाणुओं को मारने के तो बहुत सारे तरीके हैं। अब तेजाब है, तेजाब से चेहरा धोते हो कभी? नहीं धोते हो। पेट्रोल से माउथ फ्रेशनर करते हो? नहीं करते, क्योंकि माइक्रो, लेकिन ये लिविंग टिश्यूज को नुकसान पहुंचा देगा। समझे बात को? तो बात इस पे आती है, डिसइंफेक्टेंट ये लिविंग टिश्यूज को नुकसान पहुंचाता है, ठीक है। दूसरी बात, 0.2% सोल्यूशन फिनॉल, हाँ उसको डाइल्यूट कर, जैसे फिनॉल है, फिनाइल जिससे फर्श साफ करते हैं अपने, फिनाइल, तो वो क्या है? डिसइंफेक्टेंट है, लेकिन उसको डाइल्यूट कर दिए तो वो क्या हो जाएगा? एंटीसेप्टिक। तो वही कह रहा है 0.2% solution of phenol is an antiseptic on 1% solution act as disinfectant. NCERT की हूबहू लाइन है, IT में आया क्वेश्चन है, आपको दिखा रहे हैं कि पेपर इसमें कैसे बन रहा है।
समझ गए बात? तो ये भी बात सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। Chlorine and iodine strong disinfectant. पहले घाव लगता था, किसी को चोट लग जाती थी तो सीधे ना, अब भी सीधे आयोडीन लगा देते हैं, नहीं तो पहले क्या होता था, पट्टी बांधते थे लोग, लाल लाल दवा नहीं लगाते थे, अब कोई देखते नहीं होगे तो सीधे आयोडीन लगा देते हैं जिससे घाव जल्दी भर जाता है। ये भी बात सही है। Dilute solution of boric acid in hydrogen peroxide. अब एक बात सुनो, आंखों में डालने वाली धोने वाली कोई दवा हो, चाहे बाबा रामदेव खुद बना रहे हों, वो कौन सी होती है उसमें? Boric acid. अब आंख जैसी कोमल चीज उसमें वो स्ट्रॉन्ग एंटीसेप्टिक तो डाल नहीं सकते, तो कौन सा होता है? वीक एंटीसेप्टिक होता है। तो dilute solution of boric acid, dilute solution of boric acid ये क्या होता है? वीक। और हाइड्रोजन पेरोक्साइड क्या है? स्ट्रॉन्ग। तो dilute solution boric acid strong, ये गलत हो गया। ये dilute solution of boric acid ये तो होता है वीक और हाइड्रोजन पेरोक्साइड होता है स्ट्रॉन्ग। तो ये मामला अपना सही नहीं है, तो आंसर क्या हो गया? फोर। बात समझ पा रहे हो? Dilute solution of boric acid, ये आईज ड्रॉप होती हैं, आंखों के धोने में इस्तेमाल होता है एंटीसेप्टिक, तो ये तो क्या होता है? वीक होगा। और हाइड्रोजन पेरोक्साइड घाव अगर होते हैं उनको साफ करने के लिए ये होता है स्ट्रॉन्ग एंटीसेप्टिक। ठीक है, 51 हो गया। नेक्स्ट 52, डिटॉल। डिटॉल क्या है? एक एंटीसेप्टिक। डिटॉल क्या है? Antiseptic. And it is mixture of chloroxylenol and terpineol. Question ध्यान से, क्लोरोजाइल में डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन पूछ सकता है, क्लोरोजाइलिनॉल में कितने OH ग्रुप हैं, टर्पिनॉल में कितने OH ग्रुप हैं, टर्पिनॉल में डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन, कुछ भी एनसीईआरटी के जो उसको तो ये तो अंदर की बात है, तो मतलब एनसीईआरटी के इंटेक्स्ट में ये सब दे रखा है, तो ये सब बातें ध्यान रखना। डिटॉल एंटीसेप्टिक है, एक बात तो यही ध्यान रखना है, एंटीसेप्टिक, और it is mixture of chloroxylenol और टर्पिनॉल, दोनों का स्ट्रक्चर आपको ध्यान रखना है, कंपलसरी है। आंसर सेकंड हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 53, एनाल्जेसिक, ये भी आया एग्जाम में क्वेश्चन, ये कौन सा होगा? नोवलजीन, दर्द निवारक, मॉर्फिन, कोडीन, हेरोइन, ठीक है ना, और जो एंटी, ठीक है, और एक नोवलजीन, ठीक है ना। नेक्स्ट कौन सा हो गया? 50, पैरासीटामोल। पैरासीटामोल यही तो है, N H C O C S three O H, यही है पैरासीटामोल। और ये दर्द में भी यूज होता है और बुखार में भी यूज होता है, घर के लोग तक जानते हैं बात इसको, जिनका साइंस से वास्ता नहीं है। पैरासीटामोल किसमें होता है? दर्द और बुखार दोनों में यूज होता है। ठीक है, Fifty five, the drug anti depressant, tranquilizer, tranquilizer कौन सा होता है? नोवल जी नहीं दर्द ये है इक्वेनिल। ट्रैंक्विलाइजर बताया ना, मानसिक संतुलन जिसका खराब होता है, दिमागी असंतुलन होता है, वही इक्वेनिल, ठीक है ना। Fifty six, penicillin, famous penicillin क्या होता है? एंटीबायोटिक, फर्स्ट एंटीबायोटिक भी इसमें नाम दे सकते हो, ठीक है ना। Next, which are the antibiotic, antibiotic कौन सा होगा? एंटीबायोटिक बोलो, नहीं है पैरासीटामोल, नहीं है टोकोफेरोल, नहीं है, कौन सा होगा? सिप्रोफ्लॉक्सासिन, ठीक है ना, सिप्रोफ्लॉक्सासिन, ठीक है। नेक्स्ट, ये याद ही रखना भाई, इसमें अपने कुछ नहीं कर सकते। अपनी जो किसी बीमारी के उपचार रसायनों का प्रयोग किया जाता है उसको क्या कहते हैं? कीमोथेरेपी। होम्योपैथ नहीं है, नहीं है, कौन सा है? फोर्थ। फिफ्टी एट का आंसर क्या हो गया? फोर्थ, सही है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन fifty nine, fifty eight, fifty nine, निम्नलिखित में कौन सा तीव्रता pesticide? DDT and triple six. DDT जानते हो, ये होता है डीडीटी, सीएल सीएल कैसे बनता है बेटा बताना, डीडीटी कैसे बनता है? क्लोरोजाइनॉल, क्लोरोबेंजीन की क्लोरल के साथ कंसंट्रेट एच टू एस ओ four की प्रेजेंस में रिएक्शन करते हैं तो उसी को क्या बनता है? डीडीटी। हम डायरेक्ट लिख दे रहे हैं C H C C L C L C L. और ट्रिपल सिक्स कैसे बनता है, याद आ रहा है? Three C L two H nu, यही तो है triple six, C L C L C L C L C L C L, ये है ट्रिपल सिक्स, गैमेक्सिन, लिंडेन, जिमीन, ठीक है ना, हो गया। इसका नाम ये क्या है? डीडीटी। बोलो सही है। सिक्सटी, हाँ अभी पैरासीटामोल बनाया था, क्या बनाया था? ऐसे लिख दिया था N H C O C S three और पैरा पे क्या लगा दिया था? ओ एच। कौन सा है ये? उल्टा, N H C O C S three और पैरा पे क्या हो गया? ओ एच, ठीक है। नेक्स्ट, अच्छा टू एसिटॉक्सी बेंजोइक एसिड, बना कैसे ये देखो, ये है सैलिसिलिक एसिड, अभी तुम्हें पकड़ लोगे क्या है ये, और इसकी एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन करा दी, हाँ, या C H three C O C L दोनों से हम यहाँ बता दे रहे हैं। और इसको आगे करेगा फिनॉल, कोल्बे रिएक्शन करा के सैलिसिलिक एसिड एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन कराया तो ये बन गया। इसको क्या कहते हैं? एस्पिरिन। हम्म, एस्पिरिन किसमें यूज होता है? दर्द और बुखार। दर्द का मामला है नहीं, क्या हो जाएगा? फोर्थ, एंटीपायरेटिक। बोलो सही है, ठीक है ना। सैलिसिलिक एसिड एनहाइड्राइड के साथ OH वो बन गया। टू एसिटॉक्सी बेंजोइक एसिड, नाम याद रखना, टू एसिटॉक्सी बेंजोइक एसिड को ही क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? एस्प्रीन, ठीक है ना। एस्प्रीन का आईयूपीएसी कुछ भी तरीके से मामला पूछ सकता है ये। तो ये क्या हो गया? एंटीपायरेटिक, सही है। नेक्स्ट, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, कौन सा एंटा एसिड है? एंटा एसिड, पहले तो पेट में दर्द और होगा नॉर्मली तो पहले बेस की टेबलेट रखते थे, जैसे sodium hydroxide, aluminium hydroxide, magnesium, ये भी सब एंटा एसिड है। सोडियम हाइड्रोक्साइड हो, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड हो, एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड हो, ये सब क्या है? एंटा एसिड। जाते जाते फिर जैसे जैसे क्रम चलता गया, एक बहुत शानदार दवा खोजी गई जो बहुत अधिक बिकी थी, रेनिटिडीन जेंटेक, और एक सिमिटिडीन जिसको कहते हैं टेगामेट। तो आपको क्या रखना है एंटी एसिड में, क्या ध्यान रखना है? Aluminium hydroxide, magnesium hydroxide, sodium bicarbonate, एक तो बेस हो गया, दूसरा रेनिटिडीन जिसको क्या कहते हैं? जेंटेक, इसका नाम है जेंटेक, और एक सीमेटिडीन, सीमेटिडीन, ये सब याद ही रखना है, इसमें कुछ भी नहीं कर सकता कोई, इसको कहते हैं टेगामेट, ठीक है ना। इसमें फिलहाल आंसर कौन सा है? फर्स्ट। 62 का आंसर क्या है? फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, एस्प्रीन, अभी क्या था ना, टू एसिटॉक्सी बेंजोइक एसिड है, एस्प्रीन दर्द और बुखार, यहां पूरा दे दिया भाई। एस्प्रीन का उपयोग किसमें करते हैं? दर्द और बुखार में, ठीक है। 63 सही है। 64 देखो, the first discovered antibiotic is, बताया था ना अभी, इसको फर्स्ट कह सकते हैं नहीं, इसलिए 64 फर्स्ट। अगला, Which of the following is not an antibiotic? Chlorophenol, broad spectrum antibiotic, penicillin है ही है, एक यही आंसर बचा, कौन सा? सल्फाग्वानिडीन। ठीक है, नेक्स्ट 66, 66 देखो, the substance which can both act as an antiseptic, अभी बता रहे हैं, 0.1% फिनॉल, 0.02, इसी क्वेश्चन में भी होगा, नेक्स्ट किसी क्वेश्चन में होगा फिनॉल की, फिनॉल था ना ये, 51 नंबर क्वेश्चन में आ जाओ, 51, 51 देखो, देख रहे हो, 0.2% solution of phenol is an antiseptic and 1% solution of phenol is, ठीक है ना। तो कौन सा आपने कर रहे थे क्वेश्चन, कौन सा क्वेश्चन था ये? रैनिटिडीन 66, 66 है ना। हम्म, देखो तो 0.2% सोल्यूशन फिनॉल ये तो हो जाएगा एंटीसेप्टिक, और 1% सोल्यूशन फिनॉल वो क्या हो जाएगा? डिसइंफेक्टेंट। तो कौन दोनों तरह काम करेगा? फिनॉल। बाईथायोनल भी एंटीसेप्टिक है, किसमें यूज होता है? सोप में। जो चीज आ रहे हैं एस्पिरिन वगैरह बताया, क्लोरोजाइलिन बताई दिया, ठीक है ना। तो फिनॉल परसेंटेज ऊपर डाइल्यूशन में आप करके इसको एंटीसेप्टिक बना सकते हो। बाईथायोनल भी क्या है? एंटीसेप्टिक, और इसका उपयोग किसमें होता है? सोप में, साबुन में, जितने भी साबुन बनते हैं ना उसमें एंटीसेप्टिक और बाईथायोनल, ठीक है ना। तो परसेंटेज डाइल्यूशन करके फिनॉल को एंटीसेप्टिक और डिसइंफेक्टेंट दोनों बनाया जा सकता है। 67, mixture of chloroxylenol and terpineol. Chloroxylenol और टर्पिनॉल किसका मिक्सर है? ये है डेटॉल। क्लोरोजाइनॉल, क्लोरोजाइलिनॉल और टर्पिनॉल का मिक्सर क्या होता है? डिटॉल। और डिटॉल क्या है? डिटॉल क्या है? एंटीसेप्टिक, ठीक है। Next, morphine, morphine, codeine, heroin, ये सब क्या है? एनाल्जेसिक। कौन सा होगा? एनाल्जेसिक, दर्द निवारक, नारकोटिक, नॉन नारकोटिक सब याद करो। हाँ, मॉर्फिन, कोडीन, हेरोइन तीनों एक साथ, ठीक है ना, दर्द निवारक। 69, Veronal a barbiturate drug is used as sedative. ये वेरोनल किसमें आता है? ट्रैंकुलाइजर में, ट्रैंकुलाइजर। और वो उसका क्या होगा? एंटी, दो पार्ट हो जाएंगे, एंटी डिप्रेसेंट और सीडेटिव। तो इसमें और करेक्ट क्या हो जाएगा? सीडेटिव, ठीक है ना। अगला एनाल्जेसिक कौन सा होगा? एनाल्जीन, ठीक है ना, दर्द निवारक है ना। टैबलेट के बाद आयोडेक्स तो क्या होता है? ऊपर से लगाया जाता है ना। सेवेंटी क्या हो जाएगा? थर्ड। सेवेंटी वन हिप्नोटिक ड्रग। अब इसमें हिमो-, हिप्नोटिक ड्रग जैसे एसीटोन है, एसीटोन है, इसकी क्लोरोफॉर्म के साथ रिएक्शन करते हैं C H C L three, तो H plus C C L three minus, ये माइनस और ये प्लस, क्या बन गया? C H three C O H C H three C C L three. इसी को क्या कहते हैं? क्लोरीटोन, ठीक है ना। और ये क्या होती है? नींद लाने में क्लोरिटोन का प्रयोग कहते हैं। तो एक टाइप का क्या हो गया? Hypnotic drug. तो क्लोरिट्रग, क्लोरिटोन क्या होगा? निद्राकारी दवा है। इसका उपयोग किसमें करते हैं? सम्मोहन में, ठीक है ना। नेक्स्ट एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक नहीं है, टेट्रासाइक्लिन एंटीबायोटिक है, नीमोसाइन, नीमोसाइन, नीमोमाइसिन, इसको नीमो, नीमोमाइसिन कर दो, नीमोमाइसिन है, कार्बोमाइसिन है, साइक्लोहेक्सेन ये नहीं है, ठीक है ना, सॉल्वेंट है ना ये तो, तो एंटीबायोटिक नहीं है, इसको नीमोमाइसिन कर देना, नीमोमाइसिन। Next morphine, morphine codeine heroin अभी बताया था। मॉर्फिन क्या होता है? एनाल्जेसिक। मॉर्फिन क्या होगा? एनाल्जेसिक, दर्द निवारक। Seventy four heroin is, heroin is derivative of morphine, codeine, heroin, तभी से एनाल्जेसिक में ही है, तो किसका हो जाएगा? हेरोइन is morphine का, ठीक है ना। अगला सेवेंटी फाइव, लास्ट क्वेश्चन है ये। Dettol can be use as, Dettol का उपयोग किया जाता है, डिटॉल किसका मिक्सर होता है बेटा? Chloroxylenol and terpineol. Dettol किसका मिक्सर होता है? Chloroxylenol and terpineol. Dettol क्या होता है? एंटीसेप्टिक। डिटॉल क्या होता है? एंटीसेप्टिक। तो आंसर क्या हो जाएगा? फर्स्ट।
ठीक है बेटा, तो आप लोगों ने इस चैप्टर से क्या सीखा, पहली बात तो ये बताऊं मैं, इस चैप्टर से ये है कि आपको एनसीईआरटी पढ़नी है, और पहली उससे भी प्रथम बात यह है कि आपको याद करने हैं चीज़ें, इसमें दवाओं के नाम है, याद रखना है, ठीक है ना। समझने वाले तो इसमें क्या कोई भी अब क्या उसमें एंटीबायोटिक पूछेगा तो अब सीधे क्या एनसीईआरटी उठा के एंटीबायोटिक, ट्रैंकुलाइजर कौन कौन से हैं, एंटी एसिड कौन सा है, बर्थ कंट्रोल कौन कौन से हैं, ये सब आपको, एंटीपायरेटिक कौन सा है, स्ट्रक्चर कौन से, स्ट्रक्चर भी इसमें याद रखो। एनटीए के जो डराने वाला मैटर है वो इसी चैप्टर से है, उसके भी अपने एक दिन कार्रवाई करेंगे कि इसके स्ट्रक्चर बड़े बड़े कैसे, आपको क्या क्या चीज़ें इसमें पूछ सकता है, तो स्ट्रक्चर आपको इसमें याद करें। जैसे टाइम मिले दो दो स्ट्रक्चर आप इसको रोज उठाओ। अब क्लोरोजाइनॉल है, टर्पिनॉल है, बाईथायोनॉल है, उसके अलावा भी स्ट्रक्चर दे रहे हैं वो बड़े बड़े, ठीक है बेटा। तो इसलिए हम कह रहे हैं कि इसके आप स्ट्रक्चर याद करने की कोशिश करो, ठीक है ना। तो इस चैप्टर से ये पता चला कि हमें इसमें याद करना ही करना है, याद नहीं करेंगे तो दिक्कत आएगी, इसलिए इसको याद करो, बैठो इस चैप्टर को आराम। हाँ, इसमें जो है वो सो है, एक बात तो इसमें तय है, तो आप इसमें कोशिश करो कि लेके बैठे और इसको चैप्टर को आप अब इतने टाइम है सितंबर तक, तो इसमें दे दो छः छः आठ आठ घंटे, ठीक है ना। जो पढ़ा है वो अभी तक, फिर एक रिपीटिशन और कर दो। डेली लाइफ को हम ज़्यादा मान रहे हैं, Biomolecule आप कर लोगे, मेडिकल स्टूडेंट Biomolecule का क्वेश्चन गलत नहीं करेगा, डीएनए आरएनए प्रोटीन विटामिन ये सब उसको आता है। Polymer के भी क्वेश्चन को गलत नहीं करेगा। हम तो ये कह रहे हैं कि एक दिन उठो और 10-12 घंटे इस पर, मतलब दो टर्म की सिटिंग में आप डेली लाइफ को करो और फिर उसको चिपका लो कहीं, स्ट्रक्चर रोज देखते रहो, क्योंकि क्वेश्चन गलत होने के जो एनटीए की जो डराने वाली छवि दिख रही है जो पेपरों से, वो इसी की दिख रही है डेली लाइफ की, ठीक है बेटा। तो उसका भी कार्रवाई करी जाएगी, CLC आपके साथ हर चीज़ पे काम लग रहा है, बहुत समय से मीटिंग करके अपना सबके आगे क्या करना है बच्चों के लिए वो सब चीज़ें अपने सेट कर रहे हैं बॉस, तो वो सब चीज़ समझ जाएगी। बस आप इसका कोई ये क्वेश्चन ले लिया तो ये 75 आप कर लेना, उसके बाद से फिर डेली लाइफ पे आपको हो सकता है बड़े स्ट्रक्चर के क्वेश्चन कैसे कराए जाएंगे वो भी आपको कर दिए जाएंगे, ठीक है। ठीक है दोस्तों, कोई दिक्कत? खूब खुश रह के पढ़ो, ठीक है ना। धन्यवाद, Best ऑफ लक।